Hello everyone, welcome back to Tayari Online. मैं सुधा। आज के इस वीडियो में हम कक्षा नौवीं की हिंदी पाठ्यपुस्तक Kshitij भाग एक का नौवां अध्याय करने वाले हैं। नौवें अध्याय में कबीरदास जी द्वारा लिखित साखियाँ एवं सबद दिए गए हैं। तो बच्चों, साखियों पर वीडियो बनाया जा चुका है। यदि आप लोगों ने अभी तक कबीरदास जी के साखियों पर बने हुए वीडियो को नहीं देखा है तो उसे आप देख सकते हैं, लिंक आपको आई बटन में दे दिया जाएगा। और आज हम उनके द्वारा लिखित शब्द को पढ़ेंगे, साथ ही उसका भाव समझेंगे, कठिन शब्दों के अर्थ जानेंगे। तो चलिए देर न करते हुए शब्द को पढ़ते हैं। पहला शब्द है, मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना मैं देवल ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में, ना तो कौने क्रियाक्रम में, नहीं योग बैराग में, खोजी होए तो तुरते मिले हों पल भर की तालाश में। कहे कबीर सुनो भाई साधो, सब श्वासों की श्वास में। तो बच्चों, अब हम सभी जानते हैं कि कबीरदास जी किस धारा के कवि थे। तो कबीरदास जी जो थे वह निर्गुण धारा के कवि थे और उनका मानना था कि ईश्वर का निराकार रूप होता है, यानी ईश्वर का कोई रूप होता ही नहीं है, वह निराकार है, कोई आकार ही नहीं है उनका। तो इस प्रकार से कबीरदास जी ईश्वर के निराकार रूप को मानते थे और उनका मानना था कि ईश्वर सर्वत्र है, हर जगह है, वह केवल मंदिर और मस्जिद में नहीं है। अब यहाँ कठिन शब्दों के अर्थ सबसे पहले जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पहला शब्द मोको, मोको शब्द का अर्थ होता है बच्चों मुझको। मोको शब्द का अर्थ है मुझको। उसके बाद है ये देवल है। देवल शब्द का अर्थ होता है देवालय या कह सकते हैं मंदिर जहाँ ईश्वर रहते हैं। और कावा, यहाँ देखिए कावे का प्रयोग किया गया है। कावा क्या है ये तो हम सभी जानते हैं। कावा जो है वह मुस्लिमों का तीर्थ स्थल है कावा। और कैलाश जो है बच्चों वो हिंदुओं का तीर्थ स्थल है। उसके बाद कठिन शब्द है यहाँ पर योग बैराग। वैराग्य मतलब क्या होता है? देखिए वैराग्य यानी ईश्वर की खोज में जो मनुष्य हर चीज़ को त्याग देता है, वैराग यानी कि वैराग्य। देखिए ईश्वर की खोज में मनुष्य क्या करता है, हर चीज़ को त्याग करके वैराग्य धारण कर लेता है, यानी हर चीज़ को वो त्याग देता है। उसके बाद यहाँ जो ये शब्द देख रहे हैं तुरते, तुरते शब्द का अर्थ होता है कि तुरंत, मिली हो यानी मिलना, पल भर की तलाश में यानी आप जब दिल से ईश्वर को पुकारोगे तो वो आपको तुरंत ही मिल जाएंगे।
कहे कबीर सुनो भाई साधो, सब श्वासों के श्वास में। श्वास तो आप समझते ही हैं। कहते हैं कि ईश्वर जो है वह सांसों में यानी हमारे श्वासों में है। अब इसका भाव समझिए। यहाँ कबीरदास जी मनुष्य यानी लोगों से कहना चाहते हैं कि हम जीवन भर ईश्वर को कहाँ ढूंढते हैं? मंदिर में ढूंढते हैं, मस्जिद में ढूंढते हैं, लेकिन ईश्वर हमें कहाँ मिलता है? ईश्वर हमें अपने हृदय में मिलता है, अपने अंदर ही मिलता है। और कहते हैं कि ईश्वर ना तो काबा में है और ना ही कैलाश में। हम मक्का मदीना और काबा जाते हैं भगवान को ढूंढने के लिए, लेकिन भगवान कहाँ है? भगवान तो हमारे पास ही हैं। हम तो बेवजह ही उन्हें वहाँ ढूंढने जाते हैं। हिंदू कहाँ जाते हैं भगवान को ढूंढने? कैलाश पर्वत पर, कि भगवान कहाँ है? कैलाश पर्वत पर है। और कबीरदास जी क्या कहते हैं कि अरे मूर्ख लोगों, भगवान कहाँ हैं? भगवान तो तुम्हारे मन में हैं। अगर तुम श्रद्धा से ईश्वर को ढूंढोगे तो पल भर में तुम्हारे पास आ जाएंगे, तुम्हें वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। वह तो हर मनुष्य के श्वास में निवास करते हैं। अब चलिए इसका भावार्थ भी आपको बता दें कि किस प्रकार से लिखना है। देखिए बच्चों, भावार्थ आप इस प्रकार से लिखें। मनुष्य जीवन भर ईश्वर को पाने का उपाय करता है तथा नाना प्रकार की क्रियाएं करता है, पर उसे प्रभु के दर्शन नहीं होते। अब देखिए, ईश्वर को ढूंढने के लिए हम लोग कहाँ कहाँ जाते हैं? काबा जाते हैं, कैलाश जाते हैं, मंदिर जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, लेकिन हमें कहीं ईश्वर नहीं मिलते हैं। इसी संबंध में स्वयं निराकार बन मनुष्य से कहते हैं ईश्वर कि हे मनुष्य, तूने मुझे कहाँ खोजा? मैं तो तुम्हारे पास में ही हूँ। मैं किसी मस्जिद, मैं किसी मंदिर, मस्जिद या देवालय में नहीं रहता हूँ, न किसी तीर्थ स्थान पर। मैं किसी पाखंडी क्रियाओं से भी नहीं मिल सकता। जो मुझे सच्चे मन से खोजता है उसे मैं पल भर में ही मिल सकता हूँ, क्योंकि मैं तो हर प्राणी के प्रत्येक श्वास में मौजूद हूँ। मुझे खोजना है तो अपने मन में खोजो। तो ईश्वर कहाँ है बच्चों? ईश्वर हमारे मन में निवास करते हैं, ईश्वर हमारे कर्मों में निवास करते हैं। और हम उन्हें कहाँ ढूंढते हैं? हम अपने ईश्वर को मंदिर में ढूंढते हैं, हम अपने ईश्वर को मस्जिद में ढूंढते हैं। हमें लगता है कि वो मंदिर और मस्जिद में बैठे हुए हैं, है ना, हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन ईश्वर हमारे मन में है और हमारे अच्छे कर्मों में है। तो हमें ईश्वर को अपने मन में ढूंढना चाहिए, अपने कर्मों में ढूंढना चाहिए। बच्चों, वीडियो आपको कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक और शेयर करना भी बिल्कुल ना भूलें।
चलिए अब हम अगला शब्द देखते हैं कि कौन सा है। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम की टाटी सबे उड़ानी, माया रहे न बांधी। हित चित की द्वे धुनी गिरानी, मोह बिलिंडा टूटा। तृष्णा छानी परी घर ऊपरी, कुबधी का भांडा फूटा। जोग जुगति करी संतो बांधी, निर चुचुबे न पानी। कूड़ कपट काया का निकष्या, हरि की गति जब जानी। आंधी पीछे जो जल झूठा, प्रेम हरि जन भीना। कहे कबीर भान के प्रगट उदित भया तम खीना। अब देखिए बच्चों, कबीरदास जी की जितनी भी रचनाएं हैं वो सभी रचनाएं सधुक्कड़ी भाषा में हैं। सधुक्कड़ी भाषा कहने का अर्थ होता है बच्चों साधुओं की भाषा, यानी एक ऐसी भाषा जो उस समय लोग समाज में बोला करते थे। चलिए अब हम, अ, जो कठिन शब्द है उसके अर्थ जान ले। तो यहाँ संतो शब्द का अर्थ होता है संत, और बाकी तो आप जानते ही हैं भाई, आई, ज्ञान। अब यहाँ देखिए ये जो ज्ञान शब्द है इसका अर्थ ज्ञान से है। किससे है बच्चों? ज्ञान से। पहले इस प्रकार से ही ज्ञान लिखा जाता था और अब देखिए इस प्रकार से लिखा जाता है। तो कबीरदास जी कहते हैं कि संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे। कहते हैं कि हे संत जन, जो साधु संत लोग हैं उनको कह रहे हैं कि हे संत जन, ज्ञान की आंधी आ रही है। भ्रम की टाटी सबे उड़ानी। भ्रम मतलब क्या होता है? भ्रम यानी संदेह। यहाँ पर क्या कह रहे हैं कबीरदास जी? संदेह। कबीरदास जी कहते हैं कि भ्रम की टाटी सबे उड़ानी, संदेह की जो टाटी है, टाटी आप लोगों ने टाटी देखा है? घास फूस का जो घर बना हुआ होता है उसे टाटी कहते हैं। जो घर किससे बना होता है? झोपड़ी जो होता है, जो घास फूस से बना होता है, आप इसे झोपड़ी भी कह सकते हैं। तो इसे गांव में लोग क्या कहते हैं? टाटी कहते हैं। घास फूस से बने हुए घर को गांव में लोग टाटी कहते हैं। और कहते हैं कि भ्रम की टाटी सबे उड़ानी। कहते हैं ये भ्रम की जो टाटी है यानी संदेश है वह सभी फैलाता है। माया रही न बांधी, लेकिन माया को कोई नहीं बांध सका। माया जो मन का मोह है, माया मतलब क्या होता है? माया मतलब मोह होता है। तो इस मोह को कोई बांध नहीं सका है। मन क्या है? हमेशा भटकता रहता है। तो इसलिए कबीरदास जी कहते हैं कि मन को कोई नहीं बांध सकता। बांधी यानी बांधना। हित चित्त की द्वे धुनी गिरानी। अब हिति यानी हित, स्वार्थ। हिति शब्द का अर्थ होता है क्या? स्वार्थ, यानी स्वयं के लिए जो सोचता है। द्वे मतलब दो होता है, गिरानी मतलब गिराई। तो जो माया का मोह होता है, बंधन होता है, उसे यह नहीं गिरा सकता। मोह बिलंडा टूटा। अब यहाँ देखिए बिलंडा जो छप्पर के बीचों बीच बांधी जाती है उसको क्या कहा जाता है? बिलंडा। और टूटा यानी कि टूट गया। आगे है तृष्णा छानी परी घर ऊपरी। तृष्णा मतलब क्या होता है? तृष्णा यानी मोह माया। तृष्णा मतलब क्या होता है बच्चों? मोह माया, या आप यहाँ पे कह सकते हैं लालसा या लालच। तृष्णा मतलब लालच, लालसा, मोह माया। छानी परी घर ऊपरी, ये जो घर ऊपरी कहा गया है तो यहाँ छानी शब्द का अर्थ होता है क्या? छप्पर। छानी शब्द का अर्थ होता है छप्पर। देखा है आप लोगों ने छप्पर? यदि देखा है तो कमेंट करके बताइए। कुबुद्धि का भांडा फूटा। कुबुद्धि यानी कि दुर्बुद्धि, मूर्खता। कुबुद्धि मतलब दुर्बुद्धि, मूर्खता। तो इसकी जो भांडी है वह फूट गया है। बर्तन, भांडी मतलब बर्तन, वह क्या हो गया है? फूट गया है। जोग जुगति करी संतो बंधी। जोग जुगति यानी योग साधना के उपाय। अब देखिए यहाँ जो ये जोग जुगति शब्द है इसका अर्थ होता है योग साधना के उपाय। करी संतो बांधी, और योग साधना का उपाय कौन करता है? जो संत लोग होते हैं वह क्या करते हैं? योग साधना का उपाय। निर्चू चुबे न पानी। निर्चू मतलब क्या हुआ? निर्चू यानी तनिक। निर्चू देखिए मैं यहाँ लिख देती हूँ, ये काफ़ी कठिन शब्द आप लोगों को लग रहा होगा। निर्चू मतलब होता है तनिक। क्या होता है बच्चों? तनिक। तनिक, निर्चू चुबे न पानी यानी कि तनिक भी उसमें से पानी चूना यानी गिरना, एक भी पानी नहीं टपक रहा है। कूड़ कपट काया का निकस्या। अब यहाँ देखिए कूड़ कपट काया का निकस्या, निकस्या यानी कि निकलना। और कहते हैं कि मन के अंदर जो बुरी भावनाएं होती हैं, मतलब कूड़ा होता है, कपट, छल कपट जो होता है वह सभी निकल जाता है। अब कैसे निकलता है? तो हरि की गति जब जानी, जब हम भगवान के बारे में जानते हैं तब यह सारी चीज़ें हमारे मन से दूर हो जाती है। आंधी पीछे जो जल बूटा प्रेम हरिजन भीना, कहे कबीर भान के प्रगटे उदित भया तम खीना। अब देखिए बच्चों भावार्थ इस प्रकार से लिखेंगे आप। ज्ञान का महत्व प्रतिपादित करते हुए कहा गया है कि हे संतो, ज्ञान की आंधी आ गई है, उसके प्रभावों से भ्रम का आवरण उड़ गया, वह माया की रस्सी से बंधा न रह सका, स्वार्थ के खंभे तथा मोह की बल्लियां टूट गई, तृष्णा का छप्पर गिरने से कुबुद्धि के सभी बर्तन टूट गए।
संतों ने योग साधना के उपाय से नए मजबूत छप्पर को बनाया है, जिससे तनिक भी पानी नहीं टपकता है। जब संतों को प्रभु का मर्म पता चला, तब उनका शरीर निष्कपट हो गया, यानी उनके शरीर में कोई भी छल कपट की भावना नहीं रही। इस ज्ञान रूपी आंधी के कारण प्रभु भक्ति की जो वर्षा हुई, उससे हर कोई हरि के प्रेम में भीग गई। इस प्रकार ज्ञान के सूर्योदय से संतों के मन का अंधकार नष्ट हो गया। तो ये था इस दूसरे सबद का भावार्थ। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं इसी अध्याय के प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।